studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
अभी रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट ने कलकत्ता हाई कोर्ट से केस को ट्रांसफर कर लिया है अपने पास में। कलकत्ता हाई कोर्ट के अंदर में एक केस चल रहा था कि मेडिकल एडमिशन के अंदर में फेक कास्ट सर्टिफिकेट्स का क्या किया गया है, यूज किया गया है। अब वहाँ पर जो, अ, जजमेंट आई हाई कोर्ट के सिंगल जज बेंच के एंड जज प्रिजाइडिंग ओवर डिवीजन बेंच, उनके बीच में क्या है, कॉन्फ्लिक्टिंग जजमेंट आई। इवन ये भी आरोप लगा कि एक जज गवर्नमेंट को फेवर कर रहे हैं। तो इसके बीच में क्या किया सुप्रीम कोर्ट ने, उस केस को अपने पास ले लिया, यानी कि a 5 जज bench of Supreme Court headed by Chief Justice of India D Y Chandrachud had to take suo motu cognizance, और उसके बाद में क्या किया, वो केस को अपने पास में ट्रांसफर कर लिया। अब इसके पीछे इतने से ज्यादा आपको जाने की जरूरत नहीं है, यहां पर Writ का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। तो Writ के बारे में पढ़ते हैं। तो Writ क्या होता है, Writ के अगर डिफाइन किया जाए तो सिंपल सी बात यह समझिए कि Writ is a written order writ issued by Supreme Court और हाई कोर्ट इन इंडिया। ठीक है, क्या पर्पस है Writ का, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में क्यों ऐड किया गया? Writ serves as constitutional remedies available to Indian citizen to address violation of their fundamental right. आपने साहब उनको फंडामेंटल राइट तो दे दिए हैं, बट वो इन फंडामेंटल राइट्स को एनफोर्स कहां से कराएँ? तो इसके लिए आर्टिकल 32 ये कहता है कि आप सुप्रीम कोर्ट में मूव कर सकते हैं अपने रिट्स को, अपने राइट्स को क्या कराने के लिए, एनफोर्स कराने के लिए। ऐसे ही दोस्तों आप हाई कोर्ट भी मूव कर सकते हैं, कौन से आर्टिकल के, 226 के तहत। ठीक है, तो आर्टिकल 32 of Indian constitution deals with constitutional remedies available through the Supreme Court, while article 226, please ये आर्टिकल्स को नोट करके रखिएगा कि आर्टिकल 32 सुप्रीम कोर्ट की Writ जुरिस्डिक्शन की बात करता है एंड आर्टिकल 226 हाई कोर्ट की Writ जुरिस्डिक्शन की बात करता है। Before 1950 high court of Calcutta, Bombay and Madras के पास में ही पावर थी कि वो Writ जारी कर सकते हैं, बट उसके बाद में हर हाई कोर्ट के पास में ये Writ की पावर आ चुकी है। अगर देखा जाए Writ का जो प्रोविजन है हम कहां से लेकर आए हैं, इंग्लिश लॉ से लेकर आए हैं, ब्रिटिश लॉ से लेकर आए हैं। तो भारत के अंदर में Writ अभी जस्ट मैंने आपको बताया आर्टिकल 32 सुप्रीम कोर्ट के पास में ये पावर है। और इसको 32 आर्टिकल में क्यों रखा गया, पार्ट 3 में क्यों रखा गया, कि सिर्फ इसको क्या बनाया गया, फंडामेंटल राइट बनाया गया। और हाई कोर्ट के अंदर में आर्टिकल 226, प्लीज नोट करके इसको रखिएगा, प्रीलिम्स के लिए क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है।
ठीक है, अब एक डिफरेंस और है, आप हाई कोर्ट के अंदर में जो आर्टिकल 226 के तहत में जो आप Writ मूव कर सकते हैं या writ petition फाइल कर सकते हैं, वो फंडामेंटल राइट एंड किसी अदर टॉपिक के लिए भी फाइल कर सकते हैं। बट सुप्रीम कोर्ट में सिर्फ और सिर्फ आप फंडामेंटल राइट्स के वॉयलेशन या फिर उसके एनफोर्समेंट के लिए ही Writ ज्यूरिसडिक्शन के लिए फाइल कर सकते हैं। तो यानी कि जो हाई कोर्ट की जो पावर है वो क्या है, ज़्यादा है, या कह लीजिए ज्यूरिसडिक्शन ज़्यादा है Writ के मामले में। ये कई बार पूछा जाता है कि हाई कोर्ट की Writ ज्यूरिसडिक्शन ज़्यादा है किससे, सुप्रीम कोर्ट से। तो कुछ टाइप के Writs हैं जैसे habeas corpus, mandamus, prohibition, certiorari and quo warranto. एक एक करके इनको हम देखना शुरू करते हैं। Habeas corpus, to have the body of, मान के चलिए किसी एक इंडिविजुअल पर्सन का अनलॉफुल डिटेंशन हो जाए तो उसको उसके फंडामेंटल राइट को, क्योंकि उसके पास फंडामेंटल राइट है इंडिविजुअल लिबर्टी का, तो इसको इंश्योर करने के लिए इस Writ का यूज किया जाता है। Can be issued against both private and public authorities. मान के चलिए बिना किसी सबूत के, बिना किसी उसके आपको पुलिस अरेस्ट कर ले, तो आपके बेसिस पर कोई भी Writ ज्यूरिसडिक्शन मूव करेगा कि फला फला एक्स वाई जेड पर्सन को इलीगल तरीके से डिटेन कर लिया गया है, तो वहां पर सुप्रीम कोर्ट क्या डायरेक्शन देगा, Habeas Corpus. दूसरी तरफ में देखा जाए, मान के चलिए कोई आपके पेरेंट्स या आपके कोई फैमिली मेंबर आपको कमरे में बंद कर दे, तो उसके अगेंस्ट में भी ये Writ ज्यूरिसडिक्शन जारी की जा सकती है। लेकिन ऐसा नहीं है कि आपके खिलाफ में केस हुआ, आप प्रूवन है कि आप गिल्टी हैं और उसके बाद में आपको जेल में बंद किया गया, तो आप कहें साहब मुझे तो बंद कर दिया, मेरे इंडिविजुअल लिबर्टी का हनन हो रहा है, इसलिए Writ ज्यूरिसडिक्शन लगाइए। नहीं, not applicable when detention is lawful for contempt of legislature और court, by contempt of court और आउटसाइड द कोर्ट्स ज्यूरिसडिक्शन, उसमें ये लिमिटेड है। दूसरा है Mandamus, इसका मतलब है वी कमांड। जब आप पब्लिक ऑफिशियल्स को उनकी ड्यूटी को परफॉर्म करने के लिए कमांड करते हैं, यानी कि कोर्ट कमांड करता है पब्लिक ऑफिशियल्स को, बॉडीज को टू परफॉर्म देयर ड्यूटी जो उनको करनी चाहिए थी बट वो नहीं कर रहे। फॉर एग्जाम्पल, आप अपना कहीं आधार कार्ड बनवाने गए और वो पब्लिक ऑफिस आपका आधार कार्ड बनाने से मना कर दे अननेसेसरी कारणों से, तो आप अगर ये Writ मूव करेंगे तो ये Mandamus यानी कि वी कमांड, अब ये आप प्राइवेट इंडिविजुअल्स के अगेंस्ट नहीं हो सकता कि आप ये कहें कि भाई साहब मुझे कल को क्या खाना है, शाही पनीर खाना है, और मम्मी ने मना कर दिया, तो आप सुप्रीम कोर्ट जाएं कि एक क्या करिए, Mandamus Writ जारी करिए कि शाही पनीर बना दिया जाए। ठीक है, लिमिटेशंस क्या है, can't be issued to enforce non statutory departmental instructions, मैंडेटरी वर्क डिस्क्रिप्शन, किसी के पास डिस्क्रिप्शन है कि ये काम नहीं भी कर सकते। कॉन्ट्रेक्चुअल ऑब्लिगेशन और अगेंस्ट प्रेसिडेंट, गवर्नर और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, उनके अगेंस्ट में नहीं हो सकता। Prohibition, Prohibition का मतलब क्या? टू फॉरबिड, प्रोहिबिट करना, है ना। ये क्या करता है कि कोई भी लोअर कोर्ट अगर अपनी ज्यूरिसडिक्शन से एक्सीड कर रहे हैं, जो ज्यूरिसडिक्शन उनके पास में नहीं है उस केस को सुन रहे हैं, तो उनको रोकना, क्या करना, उनको रोकना, टू प्रोहिबिट कि आप इस केस को परस्यू ना करें क्योंकि आपके ज्यूरिसडिक्शन से ये ज्यादा है। तो issued against judicial and quasi judicial authorities, ठीक है। दूसरा है, चौथा अगर देखा, certiorari, to be certified, to be informed. जब हायर कोर्ट्स लोअर कोर्ट को ऑर्डर करते हैं किसी भी केस को ट्रांसफर करने के लिए और क्वैश करने के लिए कोई भी अगर ऑर्डर जारी किया गया है, जैसे वेस्ट बंगाल से कहा गया ये केस हमें सौंपिए, यानी कि हायर कोर्ट ने ऑर्डर जारी किया लोअर कोर्ट को कि ये केस हमें ट्रांसफर करिए, तो वो क्या हो गया, सर्शरी, ठीक है। तो याद रखिएगा ये भी चीज। उसके बाद में quo warranto, by what authority और वारंट। मान के चलिए कोई कल को आपके डीएम के ऑफिस में जाकर बैठ जाए, या भाई साहब मैं तो आज से डीएम हूं, तो यानी कि इलीगल तरीके से कोई पब्लिक ऑफिस में अपने आप को क्या करे, बैठा ले, वहां पर चला जाए, तो ये क्या किया जाता है, वहां पर Writ जारी किया जाता है quo warranto, issued when a permanent public office created by statute और कॉन्स्टिट्यूशन इज इन्वॉल्व, और वहां पर कोई दूसरा इलीगल तरीके से पब्लिक ऑफिस को होल्ड करने की कोशिश करे, ठीक है।
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।